Hello myself Dr. Kuldeep Kaur और आज मैं आपको एक नया टॉपिक डिस्कस करने आई हूँ, LAW OF TORT. तो जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि मैं आपको हर एक सब्जेक्ट पे पहले उसका बेसिक बताती हूँ, फिर उसके टर्म्स के बारे में वहाँ पे उसको एक्सप्लेन करती हूँ। तो आज का जो पेपर लिया गया है LAW OF TORT, और LAW OF TORT की बात करें तो इंडियन जितने भी लॉज हैं, आपने देखा होगा जितने भी भारतीय विधियां हैं सब की सब अधिकतर अंग्रेजी विधियों पर आधारित हैं। तो the Indian law of tort is based upon English law. तो हमारा मतलब भारतीय अपकृत विधि भी अंग्रेजी विधि पर ही आधारित है। Law of tort is uncodified. जो Tort है वो uncodified है। Uncodified का मतलब होता है अपकृत विधि संहिताबद्ध नहीं है। इसका मतलब होता है जो विधियां धाराओं में अनुच्छेदों में रखी जाती है वो कोडिफाइड होती है, ये uncodified है, इसे धाराओं में नहीं रखा गया है। अब आगे बताते हैं, in fourteen century in England the law not fully classified into various branches such as criminal law और लॉ। देखिए चौदहवीं शताब्दी तक सिविल और criminal law में कोई भी अंतर नहीं समझा जाता था, दोनों को एक जैसे ही ट्रीट किया जाता था। At that time in England the rule of law is that where there is remedy there is right. उस समय England में भी कहावत प्रसिद्ध थी, वेयर देयर इज remedy, जहां उपचार है वहां अधिकार है। तो फोर्टीन सेंचुरी में जो पीड़ित पक्षकार होते थे वो remedy के लिए क्या करते थे, writs फाइल करते थे। अगर उनको writs के द्वारा न्याय नहीं मिल पाता था तो वो क्या हो जाता था, वो पीड़ित पक्षकार इधर उधर भटकता रहता था, लेकिन अगर उसको न्याय नहीं मिल पा रहा है रिटों के द्वारा तो किसी अन्य विधि के द्वारा उसे न्याय नहीं मिल पाता था। तो आगे आपको बता दें कि बाद में आगे चलकर यहाँ पर विपरीत स्थितियां हुई, पलटी चीजें, कुछ चीजें विपरीत हुई, कुछ चीजें उलट गई। बिल्कुल क्या उल्टा क्या नियम आया, Now the rule of law is that where there is right there is remedy. अब इस समय प्रेजेंट टाइम में क्या स्थिति है, जहां पर अधिकार है वहां उपचार है। और चौदहवीं शताब्दी की बात करें तो इसका उल्टा था कि पहले उपचार देखते थे तब अधिकार देखते थे, लेकिन आज क्या स्थिति है, where there is remedy there is right. तो जहां अधिकार है वहां उपचार है। इसको दो रॉन्ग्स को दो पार्ट्स में बांटा गया है। अगर आप देखें तो civil wrong और criminal wrong. Wrong को दो पार्ट्स में याद रखेंगे आप, सिविल और criminal. पहली बात करते हैं criminal रॉन्ग्स की। If any criminal wrong is inflicted on a person the wrong will be known as crime. यदि किसी व्यक्ति के साथ कोई ऐसा अपकार किया जाए जो आपराधिक अपकार की श्रेणी में आता है तो ऐसा अपकार क्या कहलाता था, अपराध कहलाता था। मतलब हम कोई ऐसा रॉन्ग कर रहे हैं जो क्या है, क्रिमिनल एक्टिविटी की कैटेगरी में आ रहा है, तो वो अपराध की श्रेणी में आ जाता था। वो अपकार कौन सा कहलाता था, criminal wrong वो कहलाता था।
अब अभी मैंने आपको criminal wrong पढ़ाया, अभी मैंने आपको criminal wrong पढ़ाया था, अब मैं आपको civil wrong के बारे में बताने जा रही हूँ। तो civil wrong, if a civil wrong is inflicted upon a person, this will be termed as civil injury. अगर किसी व्यक्ति के साथ दीवानी अपकार किया जाता है तो वो अगर तो क्या कहलाता है, वो दीवानी क्षति कहलाती है। और यहाँ पर Tort जो है वो क्या है, दीवानी अपकार है। Tort क्या है, दीवानी अपकार है। The word tort is derived from a Latin word. Tort कहाँ से लिया गया है, एक लैटिन शब्द से लिया गया है। किसका मतलब क्या होता है, टॉटम। Tort कहाँ से लिया गया है, टॉटम से। और टॉटम का मतलब क्या होता है, twisted. Twisted का मतलब होता है तोड़ना, मरोड़ना। The English translation of the word tort is wrong. तो अगर अंग्रेजी विधि में देखा जाए तो Tort का मतलब वो क्या समझते हैं, wrong, अपकार। तो according to section 2M of the limitation act 1963, tort means a civil wrong. अपकृत क्या है, एक सिविल अपकार है जो कि संविदा भंग और न्यास भंग के अंतर्गत नहीं आता है। तो आप अपकृत को कैसे याद करेंगे, अपकृत क्या है, it is a civil wrong. ये एक दीवानी अपकार है जो संविदा भंग और न्यास भंग की श्रेणी में नहीं आता है। तो पहली जो डेफिनेशन पढ़ेंगे वो हम Salmond की पढ़ेंगे कि Salmond ने क्या कहा। तो पहली डेफिनेशन क्या है Salmond की, it is a civil wrong for which the remedy is a common law action for unliquidated damages and which is not exclusive the breach of contract और the breach of trust और अदर मेयरली इक्विटेबल ऑब्लिगेशन। Salmond क्या कहना चाहते हैं, कहते हैं कि अपकृत क्या है, पहली चीज सिविल अपकार, जो आगे ऊपर भी डेफिनेशन में आपको याद रखना है कि Tort के बारे में जैसे ही आए वो क्या है, civil wrong है, जिसके लिए उपचार अनिर्धारित नुकसानी की कार्रवाई है। अनिर्धारित का मतलब कि कोई ऐसा नुकसान जिसके बारे में हम तय नहीं कर पाए कि अभी कितना नुकसान हुआ है, तो वो नुकसान कैसा है, अनिर्धारित नुकसान, unliquidated डैमेजेस की कितना नुकसान हुआ है उसकी ये क्या है, प्रोसीडिंग है। और जो संविदा भंग, न्यास भंग और किसी भी प्रकार का सामयिक दायित्व नहीं है, मतलब ना वो कॉन्ट्रैक्ट, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में आता है, ना ब्रीच ऑफ ट्रस्ट में आता है, ना ही किसी अदर ऑब्लिगेशन में वो आ रहा है, वो केवल और केवल अब क्या है, Tort civil wrong है। अभी मैंने आपको Salmond की डेफिनेशन डिस्कस की, अब मैं आपको डेफिनेशन डिस्कस करने जा रही विनफील्ड की। तो विनफील्ड एक इंपॉर्टेंट राइटर हैं जो यहाँ पर Tort की डेफिनेशन दे रहे हैं। तो क्या कहते हैं, अपक्रियात्मक दायित्व मूलतः विधि द्वारा नियत कर्तव्य भंग से उत्पन्न होता है। इसका मतलब जो कोई व्यक्ति ब्रीच ऑफ ड्यूटी करता है तो विधि द्वारा जो नियत, जो हमने विधि ने तय की है ड्यूटी, उसको वो भंग कर रहा है तो अपक्रियात्मक दायित्व कर रहा है। यह कर्तव्य समानता जन वर्ग के प्रति होता है। ये कर्तव्य ड्यूटी किसकी होती है? आम पब्लिक के लिए होती है। और इसके भंग होने पर वाद अनिर्धारित नुकसानी का उपचार प्राप्त किया जा सकता है। इसका मतलब जब हम इसमें वाद दाखिल करते हैं तब हमें पत क्या होती है, हमें नुकसानी तय नहीं होती, अनिर्धारित मतलब जितना भी न्यायालय अपने विवेकानुसार तय करेगा कि हमारा कितना नुकसान हुआ है, उसके आधार पे हमें क्षतिपूर्ति दी जाएगी। अपकृत क्या है? एक सिविल अपकार है। अपकृत बताया गया, it is a civil wrong, जो संविदा भंग और न्यास भंग से अलग है, जो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट और breach of trust से डिफरेंट होता है। और अपकृत हेतु न्यायालय अनिर्धारित क्षतिपूर्ति प्राप्त कर, इसका मतलब न्यायालय का विवेकानुसार है कि वो अपकृत में कितनी क्षतिपूर्ति देगा, उसकी क्षतिपूर्ति कोई निर्धारित नहीं होती है। वह क्षतिपूर्ति जो न्यायालय अपने विवेकानुसार तय करती है, इसका मतलब जो Tort में है वो क्षतिपूर्ति जो अनिर्धारित होती है उसे कोर्ट तय करती है, लेकिन अगर आप ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में जाएंगे तो न्यायालय क्या करता है, निर्धारित कर देता है। यहाँ पर विवेकानुसार करता है, Tort में विवेकानुसार जितनी न्यायालय को समझ में आएगी, कोर्ट को जितना समझ में आएगा उतना कंपनसेट करवा देगा। लेकिन ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में पहले से ही क्या होती है, इंडमिटी क्षतिपूर्ति तय होती है और वही न्यायालय क्या करता है, प्रदान कर देता है। जो भारतीय अपकृत विधि है अभी तक वो अविकसित है, इसका मतलब जो इंडियन Tort है वो पूरी तरीके से अभी उसका विकास नहीं हो पाया है। बहुत से अपकार जिनके हेतु ब्रिटेन के न्यायालय न्याय प्रदान करते हैं भारत में अज्ञात है। आज भी ब्रिटेन में बहुत सारी ऐसे Tort के मामले हैं जहां पर ब्रिटेन में जस्टिस मिल रहा है, लेकिन हमारे इंडिया में ऐसे मामलों में हम उनमें जस्टिस नहीं दे पा रहे हैं। तो भारत में बहुत सारी चीज़ें अज्ञात हैं। इसके दो कारण हम देखते हैं कि इंडिया में टॉर्ट्स के बारे में लोग अवेयर क्यों नहीं हैं। सबसे पहली चीज़, भारतीय बहुत सहनशील हैं। इसका मतलब हम इंडियंस हैं, हम बहुत सारी घटनाएं जो होते हैं वो भूल जाते हैं या फिर हम उनको सह लेते हैं और हम न्यायालय में जाना नहीं चाहते। भारत की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग अशिक्षित है। एक ये भी कारण है कि पहली चीज़ कि भारतीय बहुत सहनशील हैं और भारत की जनसंख्या का एक बड़ा भाग अशिक्षित है। जिनको शिक्षा की कमी है वो अगर उनके साथ कोई Tort का कोई रॉन्ग होता है, civil wrong होता है, तो वो न्यायालय नहीं जाना चाहते। वो सोचते हैं कि हम कोर्ट में जाएंगे तो समय बहुत लगेगा, हमारा एडवोकेट में फीस में बहुत खर्च होगा, पता नहीं हमें जस्टिस मिलेगा कि नहीं, सर्टेन है नहीं। तो ऐसी स्थिति में वो अपने आप को श्योर नहीं कर पाते कि उनके साथ अगर civil wrong हो भी रहा है तो वो न्यायालय में जाएं। तो इसका ये प्रमुख कारण है कि इंडिया में आज भी लोग Tort के बारे में बहुत ज़्यादा बात करना नहीं चाहते या Tort के बारे में लेकर मुकदमे दाखिल नहीं करते। यहाँ वादों की संख्या ना के बराबर हम कह सकते हैं कि होती है।
आज मैंने आपको केवल Tort के पेपर का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया है और मैंने अभी Tort के बारे में आपको कुछ भी नेक्स्ट बातें नहीं बताई हैं, केवल एक इंट्रो पार्ट दिया कि Tort का मतलब क्या होता है। Tort Latin वर्ड है जो tortum से लिया गया है, जिसका मतलब होता है तोड़ना और मरोड़ना। It is a civil wrong, ये एक सिविल अपकार होता है। It is different from breach of trust और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच, दोनों से अलग है, ट्रस्ट से भी अलग है, breach of trust से भी, और कॉन्ट्रैक्ट में जो ब्रीच होता है उससे भी ये डिफरेंट होता है। तीसरी चीज मैंने आपको बताई कि जो Tort में वो निर्धारित कौन होती है, अनिर्धारित। अनिर्धारित का मतलब unliquidated डैमेजेस का मतलब कि कोर्ट अपने न्यायालय अपने विवेकानुसार तय करेगी, कोई फिक्स नहीं है कि कितनी क्षतिपूर्ति दी जाएगी। तो ये मैंने आपको एक Tort का एक जनरल इंट्रोडक्शन बताया। अगर आपको बातें मेरी अच्छी लगती हो, मेरा चैनल आपको अच्छा लगता हो, तो please like share subscribe my channel. और आपको मैं एक अच्छी बात बताना चाहती हूँ कि ये अभी इंट्रो पार्ट था, बहुत सारे Tort के आपको वीडियोस, ये फर्स्ट पार्ट था, बहुत सारे वीडियोस आपको सेकंड पार्ट थर्ड पार्ट्स में अलग-अलग Tort के पेपर के बारे में जानकारी देते रहेंगे। Please like share subscribe my channel. Thank you.